नहीं सर यकिनन मैं तो इतना बड़ा क्रिकेट का फैन नहीं हूं सर मैं देखना पसंद भी नहीं करता ज़दा लोगों ने मुझे पूछा भी था कि आपको क्या लगता है कौन जीत है का मैंने बोला मेरी बलाज से कोई भी जीता है जुरूर प्रेस कर दें ताकि हम आपके लिए इसी इंट्रस्टिंग और इंफरमेटिव वीडियो लाते रहें और इस वीडियो का ओरिजिन लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा आप उनकी चैनल को भी जाके सब्सक्राइब करें तो चलिए साथ मिलके यह वीडि क्रिकेट का फैन नहीं सब्सक्राइब करता जादा लोगों ने मुझे पूछा भी ता कि आपको क्या लगता है कौन जीता का मैंने बोला मेरी बला से कोई भी जीता है मॉन इंट्रेस्टेट इन करके जो मुलकों के मसायल होते हैं सरो क्रिकेट पेश पर सॉल नहीं होते हैं कि आपको मामले सरु यॉनाइट नेशन्स पर सौल उगहा इनके फैसले इनके फैसले इनके फैसले लाइन ऑ पर होंगे तो यह जैसे कहते हैं कि सर तफरी में थोड़ा सा हो गया कि एक जमाने में मुर्गे लडाते थे लोगोड़े दाटे थे तो ऐसे ट्रिकेट चलता है I don't mean to belittle a game. मैं तो ट्रिकेट पे गौतम गंबीर भाई हैं, गौतम भाई कि अलावा मैं किसी को ट्रिकेटर को फॉलो भी नहीं करता है ट्विटर पे. मेरा ऐसा कोई इंट्रेस्ट नहीं है, कि किसी भी प्रिकार से मैं कुछ दिस नहीं. बट शेक रशीद नहीं जो बोला से यह, बत्ते हैं कि यह ऐसे बयान दे देते हैं, जो कि खुद इन पर उल्टे पड़ जाते हैं, मैं आपको पर बखता हूँ. शेक रशीद में बोला कि जो भारत की हार है और पाकिस्तान की जीत है, वो आलम इसलाम की जीत है. तो मैं शेक साब सी यह पूचना चाता हूँ कि शेक साब आप एक बात बता है, चलिए यह आलम इसलाम की जीत है, मान लेते हैं आपकी बात. ठीक है ये इसलाम की जीत है तो जो बारा मैच आप पहले हारे थे वो इसलाम की हार थी क्या आप ये बोलना चाहते हैं कि वो आलम इसलाम की हार थी जिसको अब ये जीत थी तो पहले बारी हार होई होगे ना अगर आप ये कहना चाहते हैं फिर हम कबूल करते हैं साथ क्योंकि सब चीज़ें बचकानी चीज़ें शेक्साब कि एक रावल पिंडी में सरे एक जिसको कहते हैं कि दाइबाजू की कुछ जमाते हैं राइट-विंग और इंचा लगता है तो पर उनको यह समझना चाहिए कि लिए इंटियर मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान तो थोड़ा से कम बोल क्योंकि इनकी आर्गुमेंट में होल्स पिक करना सर्य है मैं तो कम से कम सोते सोते कर दूंगा मुझे जो भी हिंकि सिंपल सी बात है अगर आप यह कह रहा है आलम इसलाम की जीत तो पहले बारा बार हारे ते वो क्या था वो आरती आलम इसलाम बिल्कुल नहीं कि यूँकि इसलाम अगेंस्ट है अगर इंका एंगलेंड के सब क्रिक्ट मैच होगा यह तो एक और चीज मैं कहना चाहता हूं तहर साथ इसको जयाद का अब देंगे फिर जब दूसरी साइट कुछ बोलेगी फिर दें देल प्ले विक्टम कर्ड परिर इसलाम अभो भी आगी बात करे इमरान खान का भी कमेंट है कि मैं इंडिया से अभी बात नहीं करना चाहता क्योंकि अभी अभी इंडिया क्रिक्ट माच में हा रहा है तो उनका मूड खराब होगा अभी यह देखिए जैसे कि क्रिक्ट खेलने से पहले इंडिया इंसे बात करना चाह रहा है वो मुझे पर इंडिया मरी जारी चीन से बात करने के लिए इन्हों ने अप्रोच करा है अमेरिका को हम से हमारी इंडिया से बात करा हो वो CNN का मैं हवाला देना चाहता हूं आपने पड़ा होगा आर्टिकल CNN में चपा था कि पाकिस्तान अमरीका के सर गुटनों के सामने आ गया गुटन से पाकिस्तान ने जो पीटी आई के कारकून हैं तो उनको खुश करने के लिए सब डायलोग वाजी करते हैं कि हमने मैच हरा दिया यह है बाहर जा कि यह पैर लग जाते हैं अमेरिकान्स की कि इंडिया की बात करा दो तो मुझे लगता है कि कहीं ने कि इनके दमाग में रिशीदों सिर्फ पब्लिक कंजम्शन के लिए ही ये ऐसी स्टेटमेंट्स नहीं देते ये खुद भी इसी माइंड सेट के लोग हैं इनकी अपनी सोच भी बदकिस्मती से इतनी ही चोटी है इससे आगे ये सोच नहीं सकते आपने बड़ा ऐहम इसमें एक नुक्ता उठाया कि अगर शेग रिशीर के बकॉल क्रिकट का एक मैच जीतना आलम-इसलाम की फता है तो आलम-इसलाम के जो एहन लोग हैं वो तो जम्मू कश्मीर में बैठे हुए हैं और साइन कर रहे हैं मो यू साइन कर रहे हैं बहुत बड़ी डवेलमेंट्स हो रही हैं तो इन सारी नह को जम्मू कश्मीर में आप कैसे देखते हैं सब जम्मू कश्मीर की डेवलपमेंट्स जो है वो देखिए जो यॉनाइटे डायरफ एमिरेट्स असर वो तो इसलामिक हैं और वो लोग यहां पर मैसिवली इंवेस्ट कर रहे हैं मतलब बिलियंज ऑफ डॉलर्स का और मो दूसरी चीज है कि शार्जा से स्रीनगर शार्जा फ्लाइट भी हो गई सुनने में आया है सिर्ण अभी इसका कोई पॉब्लिक अनौंस्मेट नहीं हुआ है लेकिन यह वी सुनने में आया है कि श्रीनगर टु कॉलालंपूर और श्रीनागर डूंडन की भी फ्लाइट ऐस फिर दिली से आगे अब डिरेक्ली कश्मीर को दुनिया से जोड़ दिया है इन्होंने फ्लाइट टेक ओफ कर गई तो ऐसी बात निये सरकी कोई अनॉंसमेंट हुआ था इसमें ना जैसे कि होता है कि अनॉंसमेंट हो गया वो इनॉगरेशन हो गया ग्राउंड ब्रेकिंग सर आपने खुद के लोगों को जुड़ बोता है और अगर मेरे पाकिस्तानी भाई बेन ये देख रहे हैं तो मैं चाहता हूं कि वो थोड़ा समझें इस चीज को कि आपका इमरान खान आपसे कितना बड़ा जुड़ बोल रहा है यह फ्लाइट जा कहां से रही है श्रीनगर स साले चार गंटी की फ्लाइट है किस रास्ते से गई है क्या आप यह कहना चाहते हैं कि पाकिस्तानी एस पेस से फ्लाइट में ही गई अगर यह पाकिस्तानी एस पेस से गई है तो जैसा आपसलूटली नॉट इन्होंने अमेरिका को बोला था क्या भारत को भी ऐसा करी थी और आपके जो वहां पे लोग मारे थे आपके खुद पाकिस्तान के अंदर लोग मारे थे बहुत पहले मुझरफ के टाइम पर और अब आफगानिस्तान में जो बामिंग करी है वो कहां से जा रहे हैं ड्रोन्स आप ये भी पूछिए सब के बारे मैं पूछे सर वहां पर बहुत जादा द्दीली आ रहे है वहां पर बीजस बन रहे है सर वहां पर पूल्वा में जहां पे जहां पर व τις pigild रोन में जहां फर ट्वիश्परत वह वह भी हो रहा हैं रहा है वहां पर बनान रहां निडिकल कॉल्ज चाहई बनाने की बात करह आ है soyal बहा है एंगिनीरिंग्स कोलिजि इंडिकल कोलेज जिप्रिजिस जिर जिर इंडिज अइंडेशन एंग इंट को स्वेंशिन को आर्फेंश और चल लिया संग तो इन इन जोब्स कैसे होते हैं जोब्स यह थोड़ना होता है कि सर आपने दो लाख लोग अपने भर्ती कर लिए इन यूर इन यूर गवेंट सर्विस वो जॉब्स नहीं होते हैं आपको जॉब्स की ऑपर्चुनिटी करनी पगती है प्राइवेट सेक्टर में और वह सरकार कर रही है सर इन सब से जॉब्स की ऑपर्चुनिटी आएगी अब देखें बहर से लोग जाएंगे आएंगे सिर्फ यह नहीं होगा ना सर इसके मतलब यहां से देवल और कश्मीर में कार्पिट्स बड़े मशूर हैं कश्मीर में ड्राइफूर बड़े मशूर हैं तो जो कार्गो के प्लें खएंगे सब यह सब लेकर जाएंगे तो जान सी बात है कार्गो की प्लें है वह लेकर जाएंगे this रहें आपके सरे कश्मीर में बड़ी मशूर वोल्ट की एन डेसिए मिलेस जाएंगे और डंटल यहाँ से टरेडिंग एक्शेंज बनेगा इससे दॉलर यहां पर आएंगे, वहां पर ट्रेड होगी, फिर उसके बाद अरब शेख हैं सरी, वहां से, पाकिस्तान में हो तो शिकार करना अँरा हैं सरी, वह चुड़ियाँ ओडियाँ और यह समार दिया है, इस सब के लिए आते हैं, या फिर शादियाँ मादियां के लिए आते है, और टेबररी time अजेजी शादी जो होती हैं, इंडिया में आते हैं sir, इंवेस्मेंट के लिए. तो अरभ शेक कौन सी जगे किस काम के लिए जा रहा है, हमें यह देखना भी ज़रूरी है. अरभ शेक पाकिस्तान में कभी इंवेस्मेंट के लिए नहीं जाता ज़र. इंवेस्मेंट अगर उसको करनी होगी तो भारत ही जैसे इमरान खान का ये कहना के जी भारत से बात तब होगी जब ज़रा क्रिकट का उन्हें गम कम होगा या शेख रशीद का अलमी इसलाम की फत्ह की जीत की बात लेकिन ऑन दे अदर हैंड में सब हम कुछ पॉजिटिव चीजे इनके निरेटर से हटके भी देखते हैं के भा इंविटेशन गया है वो शायद उसमें शरकत भी करें इसी तरह तालबान के हवाले से जो वहां पर एक कांफरेंस होने जा रही है उसमें भी पाकिसान के NSA को इंविटेशन गया है ये वो इंविटेशन हैं या ये वो राप्ते हैं जो हम गुजिटा पांच-छे साल से नह कि पब्लिक कंजम्शन के बावजूद आप इसको कैसे देखते हैं तायर साब इसके पहले कि मैं कुछ बताओं मैं आपको थोड़ा सा मेंशन करना चाह रहा था एक चीज़ अगर आपकी इजाज़त हो तो सर ऐसा है कि जब क्रिकिट में चल रहा था ना उसके 24 गंटे पहल कि साथ हजार करोड की मोदी जी ने एक हेल्थ स्कीम निकाली टाटा ग्रूप में बोला कि हम 15,000 करोड रुपे विच इस रफली टू बिलियन डॉलर्स हम इलेक्ट्रिकल वीकल्स में इंवेस्ट करेंगे ठीक है कश्मीर में यह फ्लाइट चल गई शाल जाकी जिसके हमने और बात करी और और वी बड़ी बड़ी चीज हुई तो बहुत बड़ी बड़ी चीज हैं इंडिया में हमीं सार्व बहत क्कॉचर हो 120 wszyscy 14 जब यूवरिया मैच होने वामाना है जीत गए जीथ गए जीथ गए मुझे असा लागता है कि पाकिस्तान में यह जीज है कि यह तो छोटी सी भी ख़बर मिल जाती है तो लोग बिलकुल बावले से हो जाती है और सोचने लगते हैं पता ने क्या हो गया है तो यह सब चल रहा है सर पाकिस्तान को लेकि इस वक्त दूसरी चीज़ आपने बात करी NSA को और स्पीकर को इनवाइट करा मेरा थोड़ा सा इसमां भयानिया थोड़ा सा मुक्तलिफ है सर थोड़ा सा अलग है और जैसा कि हमने सर जिस मुल्क में सर प्रदान मंतरी की नहीं चलती सर उधर NSA की क्या चलेगी तो यह सब ठीक है यह ऑप्टिक्स के लिए अच्छा है कि अमन चा और खेलने हैं आपको ट्रेड करें कि होना जाना कुछ नहीं है देसिजिजन मेकर जिन पाकिस्तान अब यह देखें नदीम अंजुम साब के केस के बाद जो आयसा है चीफ का मामला था यह बहुत कोशिश करी इमरांग खान ने सर बहुत कोशिश करी बड़े हाथ-पैर मार तोने टोटके करवाई से तोने टोटके उन्होंने वो वह जनल बाजुवा की गुड़े को लेकर उसमें स्वियां चुब वाइए और यह सब अपनी पिंकी पीर्णी जो उनकी वाइफ है उनने काफी कुछ टोटके वगरा करें जादू टोना करें एंड में क्या होगा सु तो इसका मतलब की जनल बाजुवा ने बोल दिया था उनको कि जनाब आप जितने बड़े जूते हैं आप अपने जूते पहने मेरे जूते पहने के कोश्चिश मत करिये आर्मी इस दबॉस इन पाकिस्तान तो यह जो आपने बात करी स्पीकर की इसर की स्पीकर आ गए है य अजीजिव दोवाल साभ हैं तो डिए तो जेग आप जो एक जोटे की मतलब आ गारे बाज़ा रहा जाता हैं मोजी उसाफ थोड़े लगते बहुत जवान आ बच्चे टाइप के लगते हैं और उनका उनका निग्रीन कार्ड ऑदे उस चिटिजन तो हैं अगर पूरा अमे तो इससे क्या निकलेगा, I am not very sure, sir, long term या even short term है, इस सब का निकलेगा, क्या optics के लिए ठीक है, आपको दिखाना है दुनिया को कि बड़े अच्छे संबन्द हो रहे हैं, और हिंदुस्तान और पाकिस्तान अमन की ओर जा रहे हैं, अगर ये सब दिखाना है, तो आप दिखा सकते हैं, तो दिखाने में क्या दिक्कत है, तेकि मेज़ सब बात ये है कि optics तो अपनी जगा पे, लेकिन ये जो invitation है, ये तो भारत की तरफ से इनको है, इस सारी सूरते हाल में, ये तो एक इनके लिए खुशाइन बात है, कि मुदी जी फून नहीं करते हैं, भारत हम से बात नहीं करता, हम तो बात करते हैं, ये अमरान खान का narrator था, मगर अब भारत ने कुछ ना कुछ लिफ्ट कराना शुरू कर दिया, तो after all, ये सब कुछ भारत की तरफ से हो रहा है, तो इस aspect को आप कैसे देखते हैं? सर, मैं तो मुझे इसका बैग्राउंड नहीं पता, लेकिन मैं डिसग्री करता हूँ, सर, किसी भी प्रकार, मैं तो इस मैच से भे डिसग्री करता हूँ, जो क्रिकट का माच हुआ है, ये मैंने टेलिविजन पे भी बोला था, मैच के दो-तीन दिन पहले, अरनग गुसवा लेकिन मैं ताहिर साब की इज़त ना करूं, और ऐसी हरकतें ताहिर साब के पीट पीछे करूं, जिससे कि आपकी दिलाजारी हो या आपको नुकसान पहुचे, तो दोगलापन तो रुखना पड़ाएगा, और इनसान नहीं जहलते, तो मुझे इसका रीजन बिलकुल नही भी दीवार बनाता, पाकिस्तान और हिंदुस्तान के बीच में, और मैं ये कहता कि हवा भी न बहे बीच में, परिंदे भी न ओड़ाएगा, अगर उपर से आजार फुट से उपर को परिंदा ओड़ गया तो उड़ गया, ना जानवर आए, ना इनसान आए, ना एक दूस नहीं है, we don't need Pakistan in any manner sir, we wish Pakistan all the best, हम बुरा नहीं चाते हैं पाकिस्तान का, हम सिर्फे कह रहे हैं कि हमें पाकिस्तान के जरूत नहीं है, और हो सकता है, मैं बड़ा खुश रहूँगा अगर पाकिस्तान ही कह दे कि हमें भी महारत के जरूत नहीं है, इस चीज को खतम करें sir, य आमन की आशा, all that nonsense, I don't believe in it, मैं सब सीजों पर विश्वास नहीं करता, और मुझे नहीं पता स्पीकर को क्यों बुलाया, और महा के NSA को क्यों बुलाया, क्या इंविटेशन था, I am not aware, but yes, at my own personal level, I disagree with it, I follow the thousand foot high wall theory of mind, sir. इंडिया में भी सर कुछ ऐसे लोग है, वो पता नहीं क्या है, एक महावरा सा बोलते हैं sir, यहां पर पुराने लोग जो हैं, जिनने लहोर नहीं वेख्या वो जम्या ही नहीं, यह मैंने भी सुनाए sir, किसी से, मुझे तो इसका मतलब ही समझ भी नहीं आए, कि जिनने लहो अचिस रोमन्टिसम सर, इसका कोई mús थोग नहीं है sir, होगा sir, लाहर ज़रूर खुब्सूरत होगा, मैं मैं भी सर लाहर कुब्सूरत है, मेरी आंकों से दिली खुब्सूरत है, मेरी आंकों में लगनों है, च्विश है, बह neatुख है, ऐसे हम जिनने लगनों ही हैं, टीक है और हम ये भी जानते हैं के प्राइम निस्टर इंजिन रामूदी ने पल्वामा की आटैक के बाट भी और इसे पहले भी कहा कि हम कैसे पाकिस्तान के साथ बातुछीत कर सकते हैं, क्रिकट खेल सकते हैं, जबके वहां पर सुबह को चाई की दावत होती और शाम को अटेक हुता है आप भी वही बात कर रहे हैं मगर लगता है कि जो इंटरनेशनल प्लियर्स थे जो अरब कंट्मीं हैं जो अमेरिका है वो भी कहीं न कहीं बीच में अपनी बात कर रहे हैं और कह रहे हैं शाहिद भारत को, शाहिद मैं कह रहा हूँ कि आप इन चीजों को थोड़ा सा फिसिलिटेट कीजी, आप में का कि एक हजार फीट की डिवार होनी चाहिए, वो अपनी जगा पे जो भारत के सेंटिमेंट्स ह हैं, मकर आफ्टर आल जो भारत की सरकार ये कर रही है, बहुत कुछ सोच समझ के ही कर रही है, दीरे-दीरे ओपन अप कर रही है, आप इस एस्पेक्ट को कैसे देखेंगे? अपकिस्तान के अपने दोस्ट है, पाकिस्तानकी अपनी जिंदगी है, हम बुरा नी चाते पाकिस्तान का, लेकिन हमारा को ई रिष्टा नहीं हो सकता पाकिस्तान के पीचे। अगर गवर्मेंट कुछ ऐसा कर रही है इसके पीचे क्या सोच है सर इसके बारे में मुझे आइडिया नहीं है बढ़ाल as an Indian as an individual हो सकता सर क्योंकि मुझसे बड़े इल्म वाले बड़े शहूर वाले वहाँ पर बैटे हैं जिनको तरीके पता हैं जिनको knowledge है मुझसे हजार बना जादा knowledge है मैं चोटा आद्मी हूं सर मुझे इतना idea नहीं है लेकिन जितना मेरा दिमाग चलता है जितना मेरा दिल कहता है मैं तो एक ही बात यह कहता हूं कि सब relationship जितनी ना के बराबर हो उतना ही अच्छा क्योंकि सर हमें इससे कभी कुछ मिला नहीं है 1947-48 में सर गांधी जी ने fast and to death किया कि पाकिस्तान के हग का पैसा है जो इंडिया ने रोग दिया था पाकिस्तान को मिलना चाहिए रइट सर वो 50-60 करोड कितना उस जमाने में बहुत होता था यह वो पाकिस्तान को दिया था गांधी जी में दिलवाया था जबकि गांधी जी का कोई मौमद अली जिन्ना की तरह गांधी जी का कोई office नहीं था constitutional office he had no position of authority, he just had moral authority sir तो उन्होंने बोला और इंडियन गवर्मेंट ने पाकिस्तान को पैसा दिया पाकिस्तान ने पैसा लिया और आठ नौ हफते के बाद इंडिया पर अटाक कर दिया sir यह बात सिर्फ यह नहीं है sir, कि आठ लिया लिवाजपई मेरा ने पाकिस्तान गया और यहां पर कारगिल हो गया या मोदी जी वहां पर गया तो पलवामा हो गया, बात यह नहीं है sir this goes to the very दगा करना, मैं कहना नहीं चाहता but Pakistani government, जो भी successive governments है, मैं लोगों को जो पाकिस्तानी आवाम है मैं उनको दोशी नहीं मानता, इसमें मैं उनको ब्लेम नहीं करूँगा क्योंकि लोग तो लोग होते है sir, उनका क्या है sir, you cannot blame the people but धोका करना, पाकिस्तानी सरकार की, पाकिस्तानी फॉज की, पाकिस्तानी गर्वर्मेंट की sir, इनकी नसों में सन चुका है, it is mixed in their blood यह आपने सुना होगा sir, गांदी जी ने पैसा दिल वह था इन्होंने सब कुछ करा sir, सब कुछ फेसिलिटेट करा, जितना कर सकते थे, क्योंकि भारत के पास भी नहीं था इन्होंने फिर अटैक कर दिया sir, इन्होंने 1965 पर फिर अटैक कर दिया sir, अपनूर पे चल दोड़े, आप आयूप खान की आटोगाइग्रफी पढ़ी उसमें, यह सब, और यह कहते हैं, नहीं हम देनी अटैक कर रहा है, इंडिया ने अटैक कर रहा है, यह खुद की किताबे नहीं पढ़ते हैं, पढ़ लें लिगने का रिवाज तो रानी पाकिस्तान में, यह खुद के जरनेलों ने जो डिंगे आंकियां वो नहीं पढ़ते हैं, परविज मुषर अपने जो डिंगे आंकियां वो नहीं पढ़ते हैं, खुद के लोग जो कबूल करते हैं, वो नहीं पढ़ते हैं, इंडिया ने कर दिया, इंडिया ने कर दिया, तो यह सब चीज़ें ऐसा, तो हमें तो पाकिस्तान से सर हमारा बला कुछ हुआ नहीं ना हमारे देश का बला हुआ ना हम कुछ चाहते हैं कि बला हो in future. So, यह मेरी personal opinion है. सरकार ठीक है, जो सरकार कर रही है, कर रही है. मेरा अपना यह मानना ऐसा है, मुझे यह चीज बिलकुल भी समझ में नहीं आती. जब मैं कहता हूं समझ नहीं आती, मेरा यह कहने का मतलब है कि मैं अगरी नहीं करता है. That is what I mean by समझ नहीं आती, सरु. जी, बहुत आपने खुले डंग के साथ अपनी opinion दी, जिसके हम respect करते हैं. में सब, अगर हम सूरते हाल को देखें, बहुत ही recent context में, तो आप जो वहां का geopolitics है, overall, आपने पीछे बात की के पाकिस्तान अपने दोस्तों के साथ खुश रहे, मगर पाकिस्तान के तो दोस्त कहीं अब नजर नहीं आते, जो अरब मुलक हैं, वो भी उतने साथ नहीं रहे, चीन भी कुछ नहीं दे रहा, तो फिर पाकिस्तान कहां पे अपनी दोस्तियां बनाएगा? सर, पाकिस्तान ने ऐसा छोड़ा ही नहीं, देखिए सर, जो दोगला विवार होता है ना किसी कभी है, लोग पहचान जाते हैं, वो किसी बड़े मशूर इंसान ने का था कि यू कन फूल सम पीपल अल दे ताइम, बट यू को पाकिस्तान ने बड़ी कोशिश करी है, और अरबों को चुना लगा है, चीनियों को चुना लगा है, अमरीकों को बहुत चुना लगा है, पूरे का सपोर्ट चाते हैं, अरब कांट्री से, और अरब कांट्री से, और अगनाज़ेशन ऑफ इसलामिक को अपरेशन जो है, जिसमें सतावन अठावन मुल्क है, उनके लीडर को हैं, सर वाइसी फंड कॉन करता है, अरब तो फंड करते हैं, पाकिस्तान के पास तो पैसा नही हैं, सर जो ऑईसी के ऑफिस, उनके जो अहलकार है, जो उनकी तनखाये हैं, जो पूरा एक बिल्डिंग है, वो कौन करता है, और इस पीपल ना सर ये, अरब्स, अरब्स, तो कश्मीर में इन्वेस्ट कर रहे हैं, क्या इनको क्या लगता है कि सिर्फ योई इन्वेस्ट करे हैं, यौरा लुड़ी इन्वेस्ट करें एफिक पाकिस्तान की जो नेलेटिव उसको मुसल्मान मुल्क कर दिया है, यह नहीं का सपोर्ट ता नेरिटेव का, अब पाकिस्तान देख लिए कि उसके पास कौन से दोस्तन है? चायना नेमना कर दिया, चायना के निए कि गिना क काम शुरू करना अभी रिसेंट्री स्टेट्मेंट आया सब दो दिन पहले तीन पहले कि अगर दासु डायम पे बो करना तो पहले और तस मिलियन डॉलर दीजिया तो पाकिस्तान को और 30 मिलियन डॉलर रहे और चीज सर इनको यह पाकिस्तानियों को नहीं समझ भी यह यह जो कौड जैसा बन रहा है वो तो अलग चीज़ है जिसमें अमरिका भी है और इसराइल भी है वो तो अलग चीज़ है इंडिया वगरा बट लुक एट सरिग्ट अभी हाली में जो यूए का एर फॉर्स का चीफ है ए वास इंवाटट पाइसराइल अधियों और इसराइल ने पूरा अपना Air Force का Demonstration UAE के Air Chief के सामने दिया, Major General Ranking Officer है वो, उसके सामने उन्होंने पूरा Demonstration दिया. तो आप आप ये समझ सकते हैं स्वत कि दुनिया किस तरफ से चल रही है। और पाकिस्तान अभी भी वही कह रहा है कि क्रिकेट में जीत आले में इसलाम की जीत है, वही है, अपने लाल हवेली के आस पास के वो लोग जो नान चोले बेचने वाले, उनी को इंप्रेस करने में लगे हैं, दुनिया बिलकुल 360 डिग्रीज गोल गूम के वापिस इसी और बाजवा साथ मुझे लगता है जनल बाजवा थोड़े स्याने हैं, उनने पिछल साल एक बाद बड़ी इंपोर्टन बात करी थी, और अकल बंदी की बात तो इम्रान कान को समझ में आती ना, उनने बोला कि इस ताइम तो लुक अ जियो एकोनोमिक्स, नो जियो पॉलि कश्मीर बोलने के लिए या पैसा देने के लिए और तीसरा काम तो है नहीं सर, कश्मीर कौन बोलेगा सर, जिरों ने कश्मीर बोलना था वो तो कश्मीर में इन्वेस्ट कर रहे हैं, अभी किसी से भी सर, एक्स वाइजड कोई भी कंट्री हो, आफरीका की छोटी सी कंट्र करती हो, वहाँ पे उस से बुलवा देंगे, यूएन में और फिर डॉन न्यूज में फ्रेंट पेज पे छप जाएगा और पाकिस्तानी मीडिया के ये कंट्री जिसका किसी ने नाम नहीं सुना, उसमें कश्मीर बोल दिया, बस यहीं इनके रहेगा सर, बाकी तो, अब दे पैसा कर्श करते लो, इंडिया को कोई फरक ने पड़ेगा, इंडिया को जो ये ब्लैक डे मना रहे हैं, सर, एंबसी में चित्थी लिखी, थोड़े बहुत मार्चेज वार्चेज यहाँ वाँ, फिर क्या हुगा, पीपल आर इंवेस्टिंग इन कश्मीर, सर, पीपल आर लग रहे हैं, सर, यहाँ पे ड्रोन्स की मैनिफाक्ट्रिंग की एको सिस्टम सेट अप करने की बात हो रही है, जनरल अटॉमिक्स की, वो ड्रोन जो पाकिस्तान की फिजाय से ओड़के, पाकिस्तान की हवाई हुदूद को लां के अफगानिस्तान में जाके ड्रोन स्ट्र करना, सड़क गली मौले के लॉंडेल अपाड़ों को एक स्पीच दे दी, उन लोगन गुला, वा, अबरान कान, वा, उसी में है, सर, उसकी सियासत उसी में महदूद है, उसको, ही इस नाट बेन अबल तो थिंक वरी मदूद है, सर, तो, इसको, ही इस नाट बेन अबल तो एक स्टेबिलिटी और बढ़ेगी, और एकनामिक जो भलाई होगी, उसका उनने भी एकुल फाइदा है, तो यह है सिच्वेशन, लेकिन इसके साथ साथ कहीं गलती से OIC ने पिछले दिनों एक ट्वीट भी दे दी थी, असान के इशू पे, जिस पे भारत की फॉर्मिनिस् नहीं हैं, तो आप दूसरों के इंटर्नल मौामले में बोलते क्यों हैं, तो इस पे उसके बाद OIC भी ठंडी पड़ गई, चुके आपकी बात दुरस्त है, कि OIC को फंड करने वाले तो यही तीन चार बड़े कंट्रीज हैं, UAE हो गया, सौदी अरब हो गया, कतर हो गया, इनके तो भारत के साथ बहुत अच्छे मरासम है, सरफ मरासमी नहीं है, बहुत तल्लक भी है, और उनको यह भी पता है, कि बहुत बड़ा जो मुस्लिम एक चंक है, अपने नमर्स के तबारत से, वो भारत में भी रहता है, कुश्मीर इटसल एक मुस्लिम मेजर्टी तो इस सारी सूरते हाल को आप कैसे देखते हैं, कि भारत की जो फॉरण पॉलिसी चेंज होई है, कि पूरी दुनिया में सब इस वक्त साथ खड़ी है, इतनी बड़ी फॉरण पॉलिसी कभी हमने भारत की इतनी एफेक्टिव आज तक नहीं देखी, बहुत अच्छी रही ह लिए, मगर इस बार तो बहुत ही बड़ी आ जारही है, कि रूस के साथ भी तलकात हैं, चीन के साथ भी थोड़े बड़ तलकात भी रहते हैं, और साथ-साथ उनको खरा जवाब भी दिया जाता है, अमेरिका के साथ जितने इच्छे तलकात हैं, पहले कभी नहीं थे, तो सारी सूर्थे आल में आप कैसे देखते हैं कि भारत तल्क भी रखता है और बात भी बरदाश्ट नहीं कर रहा जे अजय को अपनी ताकत का अंदाजा नहीं था तो उनको याद दिलाना पड़ता था जब उन्होंने समुधर पार करा था तो उनको याद दिलाए था कि आप आ आप पवन पुत्र हैं, आप कर सकते हैं, तब उन्होंने करा, वो होता है, तो इंडिया भी वैसी है, इंडिया को ये एहसास दिलाया है, इंडिया की लीडर्शिप ने, कि यू कें डू इट, और हमने कर दिया, और दुनिया ने इसको एक्सेप्ट करा से, वो अमेरिका की शि जो भी लिख देता, टेली क्रोंप्टर में वो पढ़के बता देते हैं, कि इंडिया बगल बच्चा बन गया, इमेरिका का, या फिर इंडिया जो अमेरिका बोलेगा, वही इंडिया करेगा, अब तो हम लोग जेल चुके हैं, इंडिया हम से सीक्ट है, हम या गलती है, इस हम अट डीका से सीक्ट हर अमरीका से लोन नहीं जी है, हम खुद मैस करेंगे मैंगे सर, क्या हमारे अगरी आए जी जी नहीं है, लेकिन हमारे एक चीज़ नहीं है रह मांगलने का अगर हमने किसी कांट्री से या किसी इंस्यूशन से पैसा लिए तो हमसमें परे वापस कर खाके नहीं सोते होंगे रात को, लेकिन इंडिया ना कभी भीट महाएं नहीं मागी से लोगों से ऐसी, इसलिए लोग रिस्पेक्ट करते हैं, आप में फॉरंड पॉलिशी की बात करने इंडिया की इसलिए है सर क्योंकि इंडिया ने लेवरेज करना शुरू कर दिया, जैसे सोचते हैं कि अगर OIC के ट्वीट से ये लोग कश्मीर फटह कर लेंगे या भारत को नीचे दिखा देंगे तो ट्विटर पर थोड़ना ये चीजे होती है ये तो मैदान में होती है तो पाकिस्तान में ये मैं ये पाकिस्तान बार बार इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जैसे उन्होंने मोदी जी को गाली हैं दी सकते हैं क्या हुआ इससे बड़ी बेस्ती क्या हो सकती है कि एक हैड ऑफ स्टेट दूसरे को अच्छा फिर इम्रान खान इतना मतलब पता नहीं बेशरम ठीक वर्ड होग किस मुसा मोदीजी को खून कर रहा है हुआ यहाँ यह भाद समझ में नहीं आई यह क्या जोर्ठ दिदी खिरोम मैं अच इस बंदे को गालिय को गालिया निकाल रहूं झाल आं उसी को तो फोन कर रहा हुआ एं यह फोन कर रहा है यह उट ओ सू इस यह तो मैं पर लॉग त इस भी तेपिकल फिंटेशन्शल यह नो पाकिस्तानी लॉजिक सब्सक्राइब। तो मुझे तो समझ में यह बात नहीं आई। क्या कहने की बाती है कि अच्छी एक टुकाट लॉंश्टोरी शॉर्ट यस इंडिया है इस लॉट आफ लुट फानच लॉट फूल पाकिस्तानी कहते हैं बहुत पैसा है इसलिए है भारत की पूल जाते हैं भारत की पैसे नहीं थे एक जमाना था जब भारत के पास पैसे नहीं थे सर एक जो जमाना था जब मुं रूस से हतियार खरीगते थे हमें रूस को देने के लिए डॉलर नहीं होते थे हमारे पाई डॉलर हीना जो तक हरों 960-960 की उनने सो पचास की रूस से हत्यार अम लोग लेते थे हम लोग ऌंड देते थे हालू देते थे हम लोग यह सब चीज़े रूस भेजते थे रूस हमारे पास नहीं थे पैसे से तब भारत ने अपना सर नहीं जुकाया हमारे लोग भूके मर गए सर देखिए बात है गैरत इजट यह सब चीज़े मुझे लगता है पाकिस्तान में बेर स्पोकन इस इस वडार तुर में सुनने में अच्हा लगका एड बेरन प्रैक्टस इड सेड जब जब बुटने बोला कि पाकिस्तान एक हजार साल तक घास यह लेकन बना के वानेगा वह वो गास किस ने काई से बॉत ऊप है आगि काई ऐस बुटों ने सर बुटों के बच्चों ने का आपको इजस्त के बच्चे का अपके इजट की जिनदगी कि आपको इजट की जिनदगी निभानी पड़ेगी जब भूख लगती है चब इन्सान को भूख लगती ए तो आपकी इजट गोलती है कि पेट पर प्त प्तर बांट के सो जाओ लेकिन रोटी मत मंगो झाओ पहसा होना चाहिए आपकी टगड़ी तक्रवादी अचीए उस से मुलकों के मुकड़र डिसाइड़ों के टुटर पेमोलकों के मुकड़र तोड़र डिसाइड डिसाइड रूते हैं आपने बात की कि प्राइम अमरां खान एक तरफ तो बहुत ही निचले-दरजे की बाते कर देते हैं प्राइमिस्टर दिसाइड मुधि के बारे में जैसा को भी प्रेजे नहीं किया। पाकसान की हकूमत ने अमरीका में उस सैनिटर ने भी कह दिया जी के बाइडन जी को कॉल करना चाहिए अगर बाइडन जी कॉल कर भी लेते हैं तो क्या फर्क पड़ता है और क्यों ये इतना बड़ा मसला है सर यह मैं बता रहा हूँ यह सब ना इनके दिमाग में कीड़े हैं मैं यह कह रहा हूँ कि अगर बाइडन में कॉल कर दिया फिर क्या होगा यह इंवरान खान पता है सर वो टिपिकल जो वो आपके हैं पिक्चर नहीं बंती मॉला जट नूरी नट टाइप ली इस टाइप की अगर इंडिया इससे बात कर लेता है पाकिस्तान से इम्रान खान और मोदी जी फिर क्या होगा सर ग्रांट में कुछ नहीं होना यह सब अपनी बाइडन का कॉल आ गया जिसको गाओं में निकरता है इम्राहन खर चफेर करना शुरू कर देते हैं पधार करना शुरू कर देंगे ना इससे होगा कि अगर मैं कहता हूं चलिए मैं के कॉल आ गई इम्रान कान को इम्रान कान को कॉल आ गई फिर क्या होगा उसके बात क्या होगा नेक्स कट क्या होगा इम्रान क्या बोलेगा कि बाइडन साब बहुत बहुत शुक्री है आपने कॉल करा सब कश्मीर पे बयान दे दीजिए और उसके थोड़े पैसे दे दीजिए और उसने बोलना कि कश्मीर के गंटे लंबी बात हो गई, बाइडन ने बोल दिया, अमरान खान, तुम मेरे भाईओ, उसने बोल दिया, बाइडन, आप मेरे भाईओ, सब कुछ बाते हो गई, जीने मरने की कस्में खाली, और उसने बोल दिया, कि हम पाकिस्तान का कश्मीर पर सपोर्ट करते हैं, फिर क्या जो एक तर्मॉल है, वो तो हमेशा ही रहता है, और लगता है कि मैं तो साथा साल से, बलके शायद पचास साथ साल से देख रहा हूं, कि एक डिस्ट्रेक्शन की पाकसानिय पॉलिटक्स चलती रहती है, इस सारी सूरत में भारत में बहुत सारे तेजी से पार्जेक्ट्स हो र बजट आया है, और इन्वेस्ट्मेंट्स हो रही है, और एट पॉइंट फाइव की ग्रोथ की खबरें आ रही है, तो इस सारे सिनेरियों में तालबान उदर बैटे हुए है, आखर में हमारे वियूर्स को समप कीजिए, कि जो वहां की जियो पॉलिटिक्स है, आपको कैसे दिख रही है, देखे साब मुझे तो ये एक बात ये समझ में आ रही है कि पाकिस्तान की पॉलिसी थोड़ी सी सेल्फ आइजोलेटिंग की है, पाकिस्तान खुद एक चीज में कदम बढ़ाता है, भज जाता है, फिर दुनिया से मदद मांगता है कि मुझे निकाल लो, कि साब, आप हमारे इंटर्नल मामलों में दखला इंदाजी मत करिये, हमें पसंद नहीं है, उन्होंने बोल दिया, ठीक है, तालेबान ने बोल दिया कि आपका और टील पी का मसला आपस का है, आप आपस में बात करिये, ठीक है सर, लेकिन ये इतने दिल भेक, आशिक की तर जिये स्वकें अच्वेर में पसानों, और इसे स्वकें घुखन के जिगन, इस है। एनों इसे बात भी बोली है कि विदिन थ्रीयर्स आइल गिवि रोड्स गार्व जाता है और सस्ते में टॉप टॉवर क्लास काम करवाने की उनमें महारता है प्रोजेक्स के आविए इसलब एंफ़ इसलों इसलों जो अमिच्छा जी इन नितन गटकरी जी इसलों बेसिकली सर यह बड़े-बड़े प्रोजेक्स डाल के उनको एग्सक्यूट करवाना टाइंली फैशन में बजेट के अंदर इनमें यह लोग हजार बार कर चुके हैं मोदी जी हजार बार गुजरात में कर चुके हैं ट्राइड टेस्टेड उनका मॉडल है आप कोई भी चीज बोलेंगा इंडिया में जितने भी प्रोजेक्स हैं जो साल दर साथ डिले हो रहे थे इंडिया आइमिन श्रीनगर मेरा मतलब श्रीनगर से अभी तो एक हिंदुस्तानी ऐरलाइन्स शार्जा जा रही है कि दुबै से श्रीनगर के लिए फ्लाइट में आएगी एमिरेट्स की और कंट्रीज की उ तो अभी एक फ्लाइट को लिये सर Столя यहां पर भॅड यहां पर घ्रेस की फ्लाइट लगी कल यहां पे American Airlines की फ्लाइट लैंड होगी, कल यहां पे 10 किसम की और एलाइट की फ्लाइट लैंड होगी, क्यों नहीं होगी, क्यों नहीं होगी, that is the way they are doing it. मोधी गवर्मेंट ने बहुत बड़ा एक प्लाइन के लिए बना रख आ पाकिस्तान फिर ने छोटी छोटी बात ने करता है वहां पे इतने हिंदू नहीं यह हिंदू-Mुसलमान में रह गहे हैं इसलिए मुल्क का बिड़ा गर्क हो गया, sir. अगर आपको इसको 5 trillion dollars की एकॉनमी बनाना है अगर आप चाहते है कि consistent आपकी growth rate बनी रहे तो आपको एक करना पड़ेगा सब जो लोग चाना में manufacture करेंगे लोगों का वापिस आना शुरू हो गया है so all these things are taking place sir and all these things are taking place in India at a very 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 rapid place दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो का अपने अंतक देखा होगा और ये वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी और आपको काफी कुछ जानने को मिला होगा तो ऐसी interesting और informative वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का बटन जुरूर प्रेस कर दें ताकि हम आपके लिए ऐसी interesting और informative वीडियो लाते रहें और ये वीडियो आपको कैसी लगी अपने विचार हमें comment section में लिखकर जरूर बताएं तो अगली वीडियो तक आप अपना ख्यार रखिए जल्द मिलेंगे जै हिंद जै भारत